वो तीन बहुत ही गंभीर क्राइसिस से घ्योड़ चुके हैं अब इस्राइल की सेना को डर है कि कहीं इस हालात का फाइदा इरान ना उठा ले देखें रेपोर्ट 26 घंटों के अंदर इस्राइल और इरान की टक्कर में तीन बड़ी घटनाओं ने बेनमिन नेतनियाहू को पूरी तरह हिला कर रख दिया है नेतनियाहू को शौक नमबर वन अमेरिका ने इस्राइली सेना की एक स्पेशल यूनिट पर प्रतिबंध लगाने की तयारी कर ली है नेतनियाहू को शौक नमबर टू इस्राइल की मिलिटरी इंटेलिजेंस के चीफ ने पद से इस्तीफा दे दिया है नेतनियाहू को शौक नमबर तीन इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने कहा है कि इरान की मिसाइल पावर देखकर इस्राइल खौफ में डूब चुका है इस वक्त इरान के इस्राइल पर हमले और गाजा पर इस्राइल की लगातार बंबारी के बीच नेतनियाहू की बहुत ही खतरनाक पोर्स इंटरनाशनल हेडलाइन बन चुकी है पश्यमी मीडिया देखिए उनके अखबार देखिए इस्राइल की नेदजा येहूदा बैटैलियन पर बाइडन प्रतिबंद लगाने जा रहे हैं इस बैटैलियन पर आरोप है कि उसने फिलिस्तीनियों पर खौब जुल्म ढहाए है देखा जाए तो अमेरिका से आ रही ये खबरें बता रही है कि बहुत बड़े विबाद में घेचुकी है इस्राइल की नेदजा येहूदा बैटैलियन इस बैटैलियन पर वेस्ट बैंक में मानवा धिकार उललंगन का इल्जाम है 1999 में बनाई गई बैटैलियन में सिर्फ पुरुष सैनिक है और वो भी अती रूडिवादी पुरुषों को इसमें लिया जाता है नेदजा येहूदा बैटैलियन पर लगे इल्जाम 7 अक्टूबर 2030 से पहले के है लेकिन वेस्ट बैंक का दूसरा सच ये है कि 7 अक्टूबर के बाद से वहाँ 460 से ज्यादा लोगों की इसरेल की सैन्ने कार्रिवाई में मौत हो चुकी है इसरेल की नेदजा येहूदा बैटैलियन पर प्रतिबंद लगाने का मतलब है कि इससे अमेरिका से कोई सैन्ने मदद नहीं मिलेगी इसलिए यही है बेनेमिन नेतनियाहू को शौक नमबर फन नेदजा येहूदा बैटैलियन पर पाबंदी का मतलब इसरेल की सेना पर काला धबबा नेतनियाहू पहले ही अपने घर में लगातार प्रदर्शनों से जूज रहे हैं और अब उन्होंने अमेरिका की तरफ से आ रही इस रिपोर्ट को नाग का सवाल बना लिया है बाइडन का आकरामक रवया देखकर नेतनियाहू को बहुत कुस्सा आया है अब नेतनियाहू की तरफ से रियाक्शन ऐसा है कि सफ लग्राय की अजरेल अब ईड से ईड बजदेगा उसकी रामे जो हाएगा, तबाख कर दिया चाहिए अब देखकर नेतनियाहू को शौक नंबर टू अब देखकर नेतनियाहू को शौक नंबर टू अजरेली सेना के इंटलिजजजट शीफ ऐरान हलीवा नेस्तिफा देखकर दिया है 7 अक्टूबर 2023 को हमास ने इसरेल पर हमला किया पूरी दुनिया ने इसरेली टैंकों को जलते हुए देखा 1000 से जादा इसरेली नागरिकों और सैनिकों की मौत होई इसी के बाद से इसरेल में अंदरूनी को हराम मचा था इस हमले के बाद इसरेली मिलिटरी इंटेलिजन्स के प्रमुक मेजर जनरल एहरान हलीवा बहुत दबाव में थे और अब उन्होंने अपने ओहदे को छोड़ने का फैसला किया ये ऐसा वक्त है जब नेतनियाहू के सामने बहुत से फ्रंट खुले हुए हैं और उनकी कमांडर भी बहुत ज़्यादा प्रेशक में है घाजा पर रोजाना नौन स्टॉप बंबारी के बावजूद इसरेल अब तक हमास को खत्म कर पाने में नाकाम साबित हुआ है घाजा में 34,000 से ज़ादा लोगों की जान जा चुकी है लेकिन नेतनियाहू अब भी खाली हाँ थे दोजार चौबीस में अपरेल का महीना इसरेल के लिए ही नहीं इसरेल के प्राइम मिनिस्टर बेनमीन नेतनियाहू के लिए भी बहुत बड़ा शौक लेकर आया है बड़े युद्ध का खत्रा अब तक टला नहीं है तहरान में इरान के सरोच नेता अली खामनेई ने मिलिटरी कमांडर्स के एक मीटिंग बलाई इसे इरान की पावर स्टेटमेंट कहा जा रहा है क्योंकि खामनेई ने इस मीटिंग में ऐसी बात कह दी है जिसे लेकर इसरेल के जवाबी हमले वाले दावों पर सवाल और तेज हो गए है इसरेल का दावा है कि उसने इरान के हमलों को नाकाम कर दिया था क्योंकि 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों से अटैक हुआ और 98% हमलों को आसमान में ही रोग दिया गया जबकि इसरेल से आई तस्वीरों से साफ है कि 13 अपरेल की रात इरान की कुछ मिसाइल इसरेल के सुपर सीक्रेट नेवातिम एयर बेस पर गिरी थी इन मिसाइलों के साथ बड़े बम नेतनियाहु के साथ इसरेल की साख पर गिर रहे है नेतनियाहु के कमांडर स्तीफा दे रहे है नेतनियाहु से इसरेल की पबलिक पूछ रही है कि घाजा में बंधक बनाये हुए लोग कब आजाद होंगे इस्रेल से लगातार पूछा जा रहा है कि इरान को कहा मारा, कैसे मारा, किसे मारा, कितनों को मारा, सबूत कहा है